जब भी ऑपरेशन से कोई डिलीवरी होती है तो सभी पेशेंट्स हमसे पूछते हैं कि हम क्या खाएं और क्या ना खाएं। तो आज मैं आपको बताऊंगी, अगर आपकी डिलीवरी भी ऑपरेशन द्वारा हुई है या आपका किसी भी तरह का पेट का ऑपरेशन हुआ है, हिस्टेरेक्टमी हुई है, बच्चेदानी का ऑपरेशन हुआ है, तो आपको खाने में क्या-क्या सावधानी रखनी। सबसे पहले शुरुआत के 24 से 48 घंटे जो आपके हॉस्पिटल में ही बीतते हैं, उसमें यूजुअली आपको आईवी ड्रिप्स चलेंगी, तब आपको कुछ भी खाने के लिए मना किया जाता है। दूसरे या तीसरे दिन डॉक्टर्स आपकी स्थिति देख करके, कंडीशन देख करके आपको बताएंगे कि आपने कब ओरली यानी मुंह से लेना शुरू करना है। शुरुआत में आपको लिक्विड्स अलाउ किया जाएगा, फिर उसके बाद सेमी सॉलिड, सेमी सॉलिड मतलब खिचड़ी, दलिया, दाल का पानी, ये चीज़ें अलाउ की जाएंगी और फिर उसके बाद आपको सॉलिड यानी रोटी सब्जी भी अलाउ किया जाता है। यूजुअली डिलीवरी अगर ऑपरेशन द्वारा होती है तो आपको तीसरे या चौथे दिन घर भेज दिया जाता है। घर जाने के बाद आपने जो खाना है उसमें ध्यान रखें, मिर्च मसाला और तला हुआ अभी आपने बिल्कुल नहीं खाना। सादा खाना खाना है जिसमें दलिया, खिचड़ी, दाल, हरी सब्जियां और रोटी भी ले सकते हैं। रोटी पर चाहें तो हल्का सा घी लगा लें। दाल खिचड़ी में चाहें तो थोड़ा नमक, हल्की सी काली मिर्च मिला लें टेस्ट के लिए। बाकी अभी आपने भारी चीज़ें जो खाने में ज़्यादा टाइम लगता है जिनको पचने में, वो आपने अवॉइड करनी है। कई बार मरीज़ ये पूछते हैं कौन सा फ्रूट खाएं, कौन सा नहीं खाएं, तो यूजुअली खट्टे और ठंडे फ्रूट्स आप ना खाएं क्योंकि उनसे आपका गला ख़राब हो सकता है। बाकी आप कुछ भी खा सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं। कई बार देखने में आता है कि पेशेंट्स के जो साथ वाले होते हैं, यूजुअली जो उनके बुजुर्ग होते हैं, वो कहते हैं कि ऑपरेशन के बाद पानी नहीं पीना चाहिए, इससे पेट फूल जाएगा। ऐसा बिल्कुल ना करें। ऑपरेशन के बाद आपने ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना है, ज़्यादा से ज़्यादा लिक्विड्स लेना है। अगर आप में पानी की कमी हो जाएगी तो जब भी आप उठकर चलने लगेंगे तो आपका सिर में चक्कर आएगा, दर्द होगा। तो इसीलिए डिलीवरी अगर ऑपरेशन से हुई है तो आपने पानी खूब पीना है, लिक्विड्स खूब लेने हैं। लिक्विड्स में आप जूस ले सकते हैं, कोशिश करें घर का बना ताज़ा जूस लें, डब्बा बंद जूस ना लें। नारियल पानी ले सकते हैं, शिकंजी ले सकते हैं, दूध भी ले सकते हैं। इस तरह की और भी टिप्स अगर आप जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। स्वस्थ रहें, खुश रहें।